Hello friends, welcome to the The Hindu editorial analysis. At the today at the 5th of the August 2023 we will discuss the editorial published in the The Hindu newspaper. So let us start the editorial. So आज जो है जो editorial छपे हैं आज उनका महत्व जो है थोड़ा सा अलग टाइप का है। जैसे कि बात करें आज 5 अगस्त है, तो 5 अगस्त को ही 1945 में अमेरिका ने Hiroshima पर परमाणु बम का अटैक किया था। यानी पहला परमाणु बम इस दुनिया में Hiroshima पर अटैक किया गया और 9 अगस्त को जो है नागासाकी पर किया गया था। उसी को लेकर के एटम बम से रिलेटेड उसके क्या थ्रेट हैं, जो न्यूक्लियर वेपन हैं उनके क्या थ्रेट हैं, इन्हीं सब के बारे में एक आर्टिकल आया है। तो आइए देखते हैं इस आर्टिकल को कि the lesson of Hiroshima must not drift away, कि हमें जो है यहाँ से क्या सीख मिलती है और क्या-क्या हमें इससे और सीख लेने की आवश्यकता है। राइटर हैं प्रियांजलि मलिक, ये जो हैं India nuclear debate exceptionalism and the bomb इसकी राइटर हैं। अगर बात करें वो शुरू करती हैं इस आर्टिकल को इस परिप्रेक्ष्य में, इस कॉन्टेक्स्ट में कि 5 अगस्त 1945 को जब Hiroshima पर सुबह एकदम बहुत अच्छा मौसम था, धूप खिल रही रही थी, लेकिन अचानक में इनोल, Enola Gay नाम का एक जो है जहाज़ था, वहाँ से city centre पर पंद्रह हज़ार किलो टन, फिफ्टीन किलो टन जो है 600 मीटर की ऊंचाई पर, शहर से 600 मीटर की ऊंचाई पर पंद्रह हज़ार किलो, पंद्रह हज़ार टन, फिफ्टीन के जो है टन uranium bomb जो है यूरेनियम को ब्लास्ट किया गया, यूरेनियम एटम बम को। और कुछ क्षण के बाद, कुछ क्षण के बाद वहाँ पर वो शहर नहीं था, वहाँ पर केवल उसके स्केलेटन स्ट्रक्चर हमको कंकाल दिख रहे थे। अब अगर देखें तो इस पूरे चरण को 78 ईयर पास हो चुके हैं, 78 साल गुजर चुके हैं, लेकिन दुनिया के अलग-अलग समय में, अलग-अलग टाइम पर और अलग-अलग समय पर अलग-अलग देशों में एक थ्रेट आज भी देखने को मिलता है कि कोई देश जो है परमाणु बम बना रहा है। जैसे जब भारत ने नहीं बनाया था तो भारत के सामने संकट था, चाइना ने भारत पर उन्नीस सौ बासठ में हमला कर दिया। उसके बाद भारत को ये लग गया कि पहले तो भारत ने कहा कि हम नहीं बनाएंगे, पर भारत को इसके बाद लग गया कि हमें बनाना अति आवश्यक है। बाद में भारत ने बना लिया, पर उसी टाइम पाकिस्तान ने भी बना लिया, कोरिया ने बना लिया है, उत्तरी कोरिया। अब ईरान बनाने की प्रक्रिया में है, उसके ऊपर सैंक्शन लगे हैं। इस तरीके से दुनिया के बहुत सारे देशों में ऐसी चीज़ें कभी-कभी राइज और फॉल जो है न्यूक्लियर थ्रेट की दिखता है। तो अब अगर देखा जाए तो ये जो वेपन है एक्चुअल में इतने ज़्यादा पावरफुल हो चुके हैं ये कि जिनके पास है और जिनके पास नहीं है दोनों के लिए deterrence है। क्योंकि जिसके पास नहीं है उसको डर लगता है, लेकिन जिसके पास है उसके पास भी ये डर है कि अगर हम प्रयोग करेंगे तो दूसरा देश भी प्रयोग करेगा। इस तरीके से देखा जाए अगर एटम बम का प्रयोग कहीं भी दुनिया में होता है, किसी भी देश के ऊपर और किसी भी देश के द्वारा होता है, तो ये एक्चुअल में रीजनल या लोकल प्रॉब्लम ना हो करके ये एक तरीके का ग्लोबल प्रॉब्लम हो जाएगा।
पॉलिटिकल साइंटिस्ट नीना तैनेलवाल्ड का कहना है कि जो न्यूक्लियर बम है, अब एक तरीके से देखा जाए न्यूक्लियर अटैक या वेपन्स जो हैं एक टैबू की तरह बन गए हैं, क्योंकि कुछ लोगों को लगता है कि जो है जो डेवलप्ड कर लिए हैं एटम बम वो प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन उनके साथ साथ ये भी लगता है कि उनको उनसे लोग डरना शुरू कर देते हैं, एक थ्रेट है। लेकिन एक्चुअल में उतना बड़ा टैबू है नहीं जैसा कि लोग मानते हैं, क्योंकि अब इस समय दुनिया में ऐसे भी बम बनाए जा चुके हैं, इन्वेंशन किए जा चुके हैं कि जो लगभग परमाणु बम के बराबर डिस्ट्रक्शन करते हैं। यानी अगर हम परमाणु बम न फेंकें, उसके अलावा कुछ ऐसे बम बना लिए गए हैं जो उसके स्तर पर ही जा कर के वहाँ पर डिस्ट्रक्शन करेंगे, वहाँ पर बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचाएंगे और लगभग वैसे ही सरकमस्टांसेज को पैदा कर देंगे। तो इसलिए अगर इसको एक टैबू की तरह माना जाए तो ये बिल्कुल कोई मतलब नहीं रखता है, क्योंकि हमारे पास ऐसे ऐसे बैन बम हो चुके हैं। और अगर किसी भी देश में देखा जाए जो ब्लैंकेट बैन की बात होती है वो बैन एक्चुअल में हो नहीं पाता है, क्योंकि जब प्रोहिबिशन तभी होता है जब कोई देश बनाने की प्रक्रिया में होता है। जब बन जाता है, जैसे भारत ने जब परीक्षण किया तो अमेरिका ने प्रोहिबिशन कर दिया था, बैन लगा दिया था भारत के ऊपर स्वयं ही। अब ईरान के ऊपर प्रतिबंध है, लेकिन अगर कुछ समय बाद अगर ईरान बना लेगा तो प्रतिबंध धीरे धीरे ख़त्म हो जाएगा। तो यही स्थिति चलती है। और अगर देखा जाए तो इस तरीके का कोई लीगल बेसिस नहीं है कि किसी के पास एटम बम है तो ये कोई टैबू की तरह नहीं। इस आर्टिकल में कहा कि कोई टैबू नहीं है। हाँ, ये मॉरलिटी का मामला हो सकता है, रिस्पॉन्सिबिलिटी का मामला हो सकता है कि कौन सा देश कितना रिस्पॉन्सिबल है कि वो बम का प्रयोग दुरुपयोग न करने पाए, क्योंकि ये एक लोकल प्रॉब्लम न क्रिएट करके ग्लोबल प्रॉब्लम को क्रिएट करेगा। आगे देखा जाए जो बर्नार्ड बर्नार्ड ब्रोडी जो है, एक उनका एक फ्रेज है एब्सोल्यूट वेपन। तो न्यूक्लियर बम को एब्सोल्यूट वेपन कहा गया है। एब्सोल्यूट का मतलब जब वो अटैक होगा तो फिर एब्सोल्युटली वो वेपन है, उसके आगे कोई वेपन नहीं है और वो पूरी तरीके से डिस्ट्रक्शन कर देगा। जो बम Hiroshima में गिराए गए थे वो बहुत शुरुआती चरण में बनाए गए बम थे, आज उनके तुलना में कई सौ गुना कैपेसिटी की बम बनाए जा चुके हैं। इसलिए अगर कोई ऐसा बम की बात की जाए तो ये एब्सोल्यूट ही हैं और जो कि डिस्ट्रक्शन पूरी तरीके से कम्प्लीटली कर देंगे। तो अब इस तरीके से देखा जाए तो पूरी सिटी को अगर फ्लैटन करना है तो हमारे पास एटम बम भी है और इसके अलावा अन्य बम भी हैं जो कि पूरे मानव जाति को, ह्यूमन स्पीसीज को ख़त्म करने के लिए, बहुत सारे स्पीसीज को ख़त्म करने के लिए पर्याप्त है। और मनुष्य अपने विनाश की कहानी लिख रहा है। रसिया रसिया नहीं सॉरी जापान में जो बम गिराए गए थे उन बम का असर आज भी इतना है वहाँ पर रेडिएशन काफ़ी ज़्यादा फैल गया, कई जनरेशन जो है उसके वजह से विकलांग हुई, डीएनए चेंज हो गया और आज भी कुछ लोग ऐसे हैं जो उसके परिणाम को भोग रहे हैं। अगर बात की जाए टेस्टिंग these notions, अगर देखा जाए तो रसिया और यूक्रेन में युद्ध चल रहा है। इस युद्ध के पीछे का कारण मेन ये है कि रसिया और यूक्रेन के युद्ध के मध्य युद्ध नहीं चल रहा है। ये वार जो है रसिया और अमेरिका और NATO के मध्य चल रहा है। उसमें ये एक यूक्रेन एक कंधा बन गया है इन लोगों के लिए, जो बंदूक चलाने के लिए एक बैटल फील्ड बन गया और फाइनली यूक्रेन का विनाश हो रहा है। लेकिन इसी बीच में जब बहुत सारे हथियार दिए गए अमेरिका की तरफ से, ब्रिटेन की तरफ से या NATO के तरफ से, तो व्लादिमीर पुतिन प्रेसिडेंट ऑफ जो है रसिया ने कहा कि हम जो है हो सकता है कि परमाणु बम प्रयोग करें अगर कभी ज़रूरत पड़ी तो। उन्होंने हमेशा उसे कहा कि हमारा परमाणु बम कभी भी प्रयोग किया जा सकता है और उसके लिए उन्होंने कोई मना नहीं किया कि हम परमाणु बम प्रयोग नहीं करेंगे। इस तरीके से देखा जाए तो रसिया ने जो है अपने आप को कहा make use of all weapon system available to them, कि उनके सारे वेपन सिस्टम एक साथ हर जगह हर समय तैयार हैं। लेकिन ये जो है काफ़ी खतरा हो सकता है। अगर बात की जाए 38 ईयर पहले, 38 साल पहले अमेरिका के राष्ट्रपति रोनाल्ड रीगन और मिखाइल गोर्बाचेव, जो सोवियत यूनियन पहले हुआ करता था रसिया, तब यूक्रेन उसी का हिस्सा था, उसके जो है राष्ट्रपति गोर्बाचेव, मिखाइल, मिखाइल गोर्बाचेव ने एक एग्रीमेंट किया था कि हम लोग कभी भी न्यूक्लियर अटैक नहीं करेंगे, क्योंकि न्यूक्लियर अटैक जीता नहीं जा सकता। वो जो भी हमला करेगा वो भी नहीं जीतेगा, जिसके ऊपर हमला किया जाएगा वो भी नहीं हारेगा। तो वहाँ हार जीत का मामला नहीं है और इसको ये ध्यान रखना चाहिए। इस बात को 2021 में, जून 2021 में व्लादिमीर पुतिन और जो बाइडेन ने भी कहा था कि इसको इस तरीके से हम हैंडल करेंगे कि एटम बम का प्रयोग न करना पड़े। परंतु बाद में पुतिन ने इसको और वहाँ के जो पूर्व प्रधानमंत्री, पूर्व राष्ट्रपति हैं, उन्होंने भी कहा है इस बात को कि अगर आवश्यकता पड़ी तो हम बम का प्रयोग कर सकते हैं, जो कि बहुत सारे तरीके से मल्टीफेसेट लेवल पर ये काफ़ी ज़्यादा हार्मफुल है, क्योंकि ये जो है एक पर्सन जो है मैसेज देने के लिए प्रयोग कर सकता है एटम बम का कि हम कितने पावरफुल हैं, हम जो है अपने आप को झुकने नहीं देंगे, हम किसी कीमत पर युद्ध जीतना चाहते हैं। अगर इस तरह के कोई मैसेज देना चाहता है कि हम जो है लड़ाई जीतेंगे चाहे एटम बम का ही प्रयोग क्यों करें, तो ये खतरा है और ख़तरनाक स्थिति में पहुंचा देगा। Atom bomb Russia, France, Britain, America, ये सब जो हैं अपना एटम बम अपने पास तो रखे ही हैं, इनका रिसर्च भी उस पर चल रहा है और चलता रहता है। चाइना का, सबका, सभी देशों का चल रहा है, लेकिन ये लोग अपने एटम बम को सिर्फ अपने देश में नहीं रखे हैं, ये लोग दूसरे देशों में भी रखे हुए हैं। अगर हम बात करें तो करीब करीब सत्तर हज़ार परमाणु बम हैं जो, सॉरी सत्तर हज़ार परमाणु बम नहीं, करीब करीब जो Hiroshima पर बम गिराए गए थे वो एक किलो पंद्रह किलो टन का था, लेकिन जो आज हमारे पास बम है वो एक किलो टन से लेकर के 170 किलो टन तक के हैं। यानी जो अमेरिका प्रयोग किया वो पंद्रह टन का, उसके दस बारह गुना जो है हाई कैपेसिटी का, ज़्यादा कैपेसिटी का बम है। और इसका असर ये हुआ कि जो Hiroshima में थे करीब सत्तर हज़ार लोग उस समय मर गए थे। अब ये जो है काफ़ी बड़ा हादसा है कि सत्तर हज़ार लोग मारे गए, पूरी सिटी समाप्त हो गई। रिस्पांस की बात की जाए तो जो ये NATO है कंट्री, ये अपने जो मेंबर कंट्री हैं जिनके पास एटम बम नहीं है उसके देश में ये लोग एटम बम रखते हैं अपना प्रोटेक्शन के नाम पर। साथ ही साथ अन्य जो है अपने जो स्ट्रेटजिक लोकेशन है वहाँ पर रखते हैं। एक तरीके से देखा जाए तो ये अपने पास भी रखते हैं और दूसरे देशों में भी रखते हैं। इस तरीके से देखा जाए तो ये रसिया के लड़ाई के लिए भी एक तरीके से जिम्मेदार है। वाशिंगटन, यूनाइटेड स्टेट अमेरिका की बात की जाए, उसने लगभग दुनिया के हर देशों में जो उसके मित्र हैं, जिनके पास पावर कम है, उनके प्रोटेक्शन देने का नाम लेकर के रसिया ने उनके देशों में अपना बम रखा हुआ है। ब्रिटेन, फ्रांस इन सबने रखा है, NATO ने भी रखा है। तो इस तरीके से देखा जाए तो ये काफ़ी ज़्यादा एक युद्ध की बात को आगे जो है समाप्त न करके एक कंटिन्यू करने की प्रक्रिया है कि युद्ध यहाँ पर कभी समाप्त होने का नाम नहीं ले सकता है। हाँ, अब युद्ध न हो पर एटम बम से डराने का काम है, जो कुछ हद तक सही भी है। कुछ देश ऐसे हैं जो लातों के भूत बातों से नहीं मानते हैं, तो उनके लिए वो सही भी है। लेकिन समस्या है कि यहाँ पर रणनीति जो बनाई जाती है वो पर्सन टू पर्सन देख करके बनाई जाती है, पूरे एक व्यक्ति के साथ, एक पूरे कम्युनिटी के साथ, पूरे सभी नेशन के साथ इक्विवेलेंट नहीं होता है। चाइनीज के जो प्रेसिडेंट हैं, चाइनीज प्रेसिडेंट शी जिनपिंग, उन्होंने भी कहा था कि हमें जो है इसका न्यूक्लियर वेपन एक बहुत बड़ा थ्रेट है और इसे प्रयोग करने की बात करना, चाहे प्रयोग करने की धमकी देना या यूज करना, एक जो है इसका विरोध किया जाना चाहिए और हमें किसी कीमत पर विरोध नहीं करना चाहिए। एक जो है इसका क्रिटिसिज्म उन्होंने किया था। और अगर बात करें हम यूक्रेन की, यूक्रेन के पास आज परमाणु रिएक्टर हैं जो कि इस प्रेजेंट टाइम में रसिया के कब्जे में चले गए हैं। लेकिन यूक्रेन के पास परमाणु रिएक्टर हैं बिजली बनाने के लिए, लेकिन उसके पास परमाणु बम, एटम बम नहीं है। बेलारूस के पास नहीं है, क्योंकि इसके पीछे कारण है जब उन्नीस सौ इक्यानवे में सोवियत यूनियन जो है जब टूटा तो वो तेरह देशों में टूटा, जिसमें से एक देश रसिया है, एक बेलारूस, यूक्रेन और अन्य देश हैं। तो यूक्रेन बेलारूस को जो है अमेरिका, रसिया, यूनाइटेड किंगडम, इन सबने क्या किया, गारंटी दिया, सिक्योरिटी गारंटी कि तुम लोग अपना एटम बम को डिस्ट्रॉय कर दो और हम तुम्हें सिक्योरिटी की गारंटी देते हैं। इस आधार पर यूक्रेन और बेलारूस दोनों ने क्या किया, अपना एटम बम डिस्ट्रॉय कर दिया। लेकिन आज बेलारूस में मीन्स उसकी जो राजधानी है वहाँ पर फिर से रसिया ने एटम बम प्लॉट कर दिया है, वहाँ पर सेंड कर दिया है कि कभी आवश्यकता पड़ सकती है। तो अगर हम देखा जाए पूरे जो है विश्व में करीब करीब कोल्ड वार के समय सत्तर हज़ार परमाणु बम थे जो कि इधर उधर दुनिया के अलग अलग देशों में स्टोरेज किए गए थे या डिप्लॉय किए गए थे। कभी भी अगर युद्ध के एस्केलेशन क्रिएशन होता है, कभी युद्ध शुरू हो सकता है, लेकिन इसे जो है एक बदलाव की आवश्यकता है, क्योंकि Hiroshima एक लेसन है। अगर ध्यान नहीं दिया गया तो Hiroshima की तरह और भी जो है भयानक स्थिति आ सकती है। तो ये है आर्टिकल जो कि Hiroshima के परमाणु रिएक्टर से संबंधित होने की वजह से आज ये आया है। नेक्स्ट आर्टिकल है America's pursuit of Saudi Israel rapprochement. हम जानते हैं पिछले इलेक्शन जो अमेरिका में हुए थे, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका में, उसमें ट्रंप राष्ट्रपति थे और उस समय जो अंतिम समय में अपने उन्होंने क्या किया, वो इजराइल और रस थी सॉरी इजराइल और सऊदी अरब के बीच में उन्होंने एक एग्रीमेंट करवा दिया था, दोस्ती का थोड़ा सा काम करवा दिया। लेकिन वो दोस्ती भी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग नहीं हो पाई है, लेकिन फिर भी वहाँ के जो Netanyahu prime minister of Israel और जो क्राउन प्रिंस हैं सऊदी अरेबिया के, उन्होंने मिला था। मिलने हुई फिर उस समय थोड़ी सी उन उनके बीच नज़दीकियाँ बढ़ी हैं। उसी को लेकर के फिर एक आर्टिकल आ गया, अगले साल फिर से इलेक्शन है अमेरिका में और अभी तक उनकी दोस्ती बहुत स्ट्रांग नहीं हो पाई है। उसमें क्या क्या चीज़ें हैं और क्या क्या आगे चीज़ें हो सकती हैं जिससे कि उनकी दोस्ती बढ़े। और इजराइल भी अब चाहता है कि हमारा रसिया सॉरी अगर हमारा सऊदी अरेबिया से रिश्ता कायम हो जाए तो काफ़ी अच्छा होगा, क्योंकि हमें अब उसको एशिया के देशों तक पहुंच होगी और धीरे धीरे जब वो सऊदी अरेबिया एक बड़ा देश है, अगर उससे हो जाएगा तो धीरे धीरे अन्य देशों के साथ स्थापित रिश्ते रिश्ते स्थापित हो जाएंगे, जैसा कि धीरे धीरे उसने कई देशों के साथ किया भी है। तो इसी तरह की चीज़ें आर्टिकल में लिखा गई है और महेश सचदेव लिखे हैं इस आर्टिकल को, जो कि इंडियन एम्बेसडर रहे हैं। और ये जो है इन्होंने, आइए देखते हैं क्या लिखा है। मिडिल ईस्ट में एक स्प्रिंग सरप्राइज हुआ था, उस समय काफ़ी ज़्यादा समस्याएं आई थी और प्राइस जो है ऑयल प्राइस काफ़ी बढ़ गए थे। उस तरीके की कुछ सिचुएशन अभी भी दिख सकती है। जैसा कि इस आर्टिकल में कहा गया है कि व्हाइट हाउस यानी यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका, इसके जो है रिश्ते सऊदी अरेबिया और इजराइल के साथ दोनों के साथ काफ़ी अच्छे रिश्ते हैं, गर्माहट भरे रिश्ते हैं। अगर देखा जाए सऊदी अरेबिया और इजराइल दोनों को अमेरिका प्रोटेक्शन देता है, लेकिन सऊदी अरेबिया और इजराइल दोनों एक दूसरे के शत्रु देश हैं, एनिमी कंट्री हैं। लेकिन पिछले इलेक्शन के लास्ट टाइम, इलेक्शन से जस्ट पहले माइक पोम्पियो जो है विदेश मंत्री थे अमेरिका के और डोनाल्ड ट्रंप प्रेसिडेंट, इन लोगों ने क्या किया, एक मीटिंग करवा दिया crown prince of Saudi Arabia और ने, बेंजामिन नेतन्याहू इजराइल के प्रधानमंत्री की, नियोम सिटी में हुई थी जो कि सऊदी अरेबिया में है। तो वहाँ से उनके रिश्ते थोड़े से जो तल्ख रिश्ते हैं, खराब रिश्ते हैं, उसमें सुधार होने की चांसेस आए। अगर बात करें सऊदी अरेबिया की तो वहाँ पर मोनार्की सिस्टम है, वहाँ राजशाही व्यवस्था आज भी चलती है। और इजराइल की बात करें वहाँ पर चुनाव होता है, लेकिन जो भारत में चुनाव होता है वो वन पास्ट द पोस्ट वाला सिस्टम है, यानी एक जो है जो व्यक्ति सबसे ज़्यादा वोट पाएगा वो जीत जाएगा। यहाँ पर किसी व्यक्ति को एक प्रोपोर्शनल पार्ट नहीं दिए गए कि इस कम्युनिटी को, इस जाति को इतना वोट जो है सीट मिलना तय है, ऐसा कुछ नहीं है। जबकि ब्रिट वहाँ इजराइल में ऐसा है, वहाँ पर हर कम्युनिटी को दिया गया है। तो वहाँ पर जो है वो राइट विंग के नेता माने जाते हैं नेतन्याहू, और ये जो है खुद राइट विंग के ही जो राजशाही उस उस राइट विंग ही माना जाता है। दोनों एक तरीके से देखा जाए अपने अपने लेवल पर एक्सट्रीमिस्ट हैं। नेतन्याहू की बात की जाए तो वो जीविश जो जीव हैं, यहूदी हैं, उनके सेटलमेंट को चाहते हैं वेस्ट बैंक में। और ये जो है क्राउन प्रिंस जो है मोहम्मद बिन सलमान, उसके ऊपर जो है आरोप है कि एक जमाल खगोसी नाम के पत्रकार था, उसकी हत्या हुई है। उसको लेकर के थोड़ा विवाद हुआ था, लेकिन चूंकि ऑयल डिपेंडेंट पूरे वर्ल्ड है तो ये जो गल्फ कंट्री है इनके पास बहुत ज़्यादा ऑयल है, जिसके वजह से पूरी दुनिया इनके ऊपर कोई एक्शन नहीं लेती है। और अमेरिका ने भी जमाल खगोसी के मामले में कुछ बोला नहीं, जांच शुरू होने से पहले ही ख़त्म हो गया। अगर बात कीजिए सऊदी अरेबिया की, तो सऊदी अरेबिया जो है 1945 में सबसे पहले एक एनर्जी फॉर सिक्योरिटी का एक अमेरिका के साथ टाई अप किया था, और ये जो है काफ़ी ज़्यादा टैक्टिकल यानी स्ट्रेटजिक रूप से काफ़ी इंपॉर्टेंट था। लेकिन आगे चल के देखा जाए तो जो अमेरिका जो है चाइना, इजराइल और सऊदी अरेबिया के बीच तो दोस्ती करवा दी है, लेकिन ईरान जो है वो भी अमेरिका का दुश्मन है और सऊदी अरेबिया का भी दुश्मन है, इजराइल का भी दुश्मन है। अब यहाँ पर समस्या यह है कि ईरान से अमेरिका का खुद नहीं पड़ता है, लेकिन ईरान का सऊदी अरेबिया से नहीं पड़ता है। लेकिन चाइना ने क्या किया, उन दोनों के बीच मध्यस्थता करके मीडिएशन करा के दोस्ती करवा दिया और उनके फिर से उन लोगों ने विदेश मंत्रालय के द्वारा एम्बेसडर नियुक्त करने की बात कर दी। इससे अमेरिका को काफ़ी ज़्यादा नुकसान ये महसूस हुआ कि हमारा स्ट्रेटजिक पॉइंट ऑफ व्यू पर से देखा जाए तो चाइना हमसे आगे निकल गया। इससे क्या हुआ, अमेरिका में थोड़ी सी खलबली मच गई, पूरी दुनिया में खलबली मच गई कि ये जो है क्या हो गया, जो बड़े दुश्मन थे वो उसको चाइना ने एक करा दिया। ये जो है काफ़ी ज़्यादा अरब को ख़राब लगा था, लेकिन वो कर भी क्या सकता है। तो अब इस तरीके से देखा जाए तो जो वाइट हाउस है वो अब क्या कर रहा है, सऊदी अरेबिया को परसुएड कर रहा है, उसे फुसला रहा है कि किसी तरीके से इजराइल के साथ भी उसके रिश्ते नॉर्मलाइज हो जाएं। शायद वहाँ पर भी उनका चाहना है कि अपने अपने राजदूत को, एम्बेसडर को वहाँ पर एक दूसरे से इंटरचेंज करे। इस तरीके की कुछ भावना अमेरिका के मन में है। मीडिया के बीच में एक ट्रैक्शन क्रिएट हुआ जब अमेरिका ने अमेरिका के जो है national security adviser Jake Sullivan और US secretary of state Antony J Blinken ने सऊदी अरेबिया की विजिट किया और उन्हें जो है सऊदी क्राउन प्रिंस ने स्वयं रिसीव करने गए। तो इससे एक पता कुछ चलता है कि कुछ न कुछ इनके मन में है बातें जो लेकर के हो सकता है आगे डिसीजन आए। और सऊदी अरेबिया ने भी डायरेक्ट रिजेक्ट नहीं किया है कि वो उसके साथ इसराइल के साथ अपने रिश्ते नहीं सुधारना चाहता। एक बार वो न्योम सिटी में मिल भी चुके हैं और जब secretary of state Mike Pompeo और प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप थे और फिर से उनकी एक मीटिंग विदेश मंत्री के साथ हुई है। लेकिन सऊदी अरेबिया चाहता है, वो पहले एक शर्त है, उसकी पूर्व शर्त यह है, प्री कंडीशंस है कि NATO की तरह ही अमेरिका उसको सिक्योरिटी गारंटी दे, यानी वो NATO में सम्मिलित नहीं होना चाहता, लेकिन जिस तरह NATO मेंबर को सिक्योरिटी गारंटी मिली है, अमेरिका उसे सिक्योरिटी की गारंटी दे कि उसको किसी भी तरीके की कोई अगर हमला करता है तो उसकी जिम्मेदारी अमेरिका लेगी। और साथ ही साथ उसका ये कहना है कि उसको एडवांस वेपन सिस्टम भी एक्सेस करने दे, कुछ जो है टेक्नोलॉजी जो है, जो सिविल न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी है जहाँ से एनर्जी क्रिएट किए जा सकते हैं, बनाए जा सकते हैं, उनकी टेक्नोलॉजी को भी एक्सेस करना चाहता है। इसके अलावा ये तो अमेरिका की बात हुई, इसके साथ सऊदी अरेबिया चाहता है इजराइल की तरफ से कि इजराइल जो है वहाँ पर जो है टू स्टेट सोल्यूशन को पैलेस्टीन जो है फ़लस्तीन है उसके बात को रिकॉग्नाइज करे, कुछ कुछ कमिटमेंट दे और वहाँ पर भी कुछ नेगोशिएशन हो और उसके बाद से तब जा कर के आगे बातचीत होगी। उनका कहना है कि फ़लस्तीन को भी एक नया देश बनने का मौका दिया जाना चाहिए, उसको एक नया देश का दर्जा मिलना चाहिए। आगे देखा जाए यूएस जो है वो काफ़ी ज़्यादा जो है वो इस प्रपोजल में है, उस विचार में है कि किसी तरह इनकी दोस्ती बढ़ाई जाए, क्योंकि जैसे ही चाइना के और ईरान के बीच, चाइना ने ईरान और दुबई के, सॉरी, चाइना ने ईरान और सऊदी अरेबिया के बीच मध्यस्थता कराया है, इससे अमेरिका के ऊपर ऑटोमेटिक एक टेंशन बढ़ गया है, क्योंकि उसका ऐसा लगता है कि वर्ल्ड पॉलिटिक्स में उसका कद छोटा हो सकता है, इसलिए भी वो काफ़ी ज़्यादा परेशान है, वो ऐसा करना चाहता है। आगे देखा जाए बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन की देखा जाए तो बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन को कुछ करना भी होगा, क्योंकि अगले साल इलेक्शन है और अमेरिका में बहुत ज़्यादा जीव हैं, यहूदी की संख्या अमेरिका में बहुत ज़्यादा है, तो वोट बैंक की पॉलिटिक्स दुनिया के हर देश में है, इसलिए भी बाइडेन के ऊपर एक प्रेशर है कि कुछ न कुछ हल निकालें जिससे कि यहूदी का वोट उन्हें मिल सके। और सऊदी अरेबिया का जो है उसका भी एक एम्बिशन है कि चूँकि वो क्षेत्र में सबसे बड़ा देश है और बड़ा बड़े देशों में से एक है, जैसे ईरान और सऊदी अरेबिया बड़े देश हैं, इसके साथ साथ उसके पास बहुत ज़्यादा जो है नेचुरल ऑयल है, पेट्रोलियम ऑयल, ऑयल वेल्थ है, तो वेनेजुएला सबसे ज़्यादा है, दूसरे नंबर पर सऊदी अरेबिया है। लेकिन वेनेजुएला जो है एक वहाँ की राजनीति इतनी गंदी है, वो देश बर्बाद है, तो उस तो किनारे ऑटोमेटिक हो गया। तो सऊदी अरेबिया जो है एक तरीके से देखा जाए वो किंग बना हुआ है ऑयल मार्केट में। अब वो चाहता है कि प्राइमस इंटर पेयर बनना। प्राइमस इंटर पेयर का मतलब होता है first among equal. First among equal का मतलब जैसे भारत में पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट है तो राष्ट्र जो प्रधानमंत्री होते हैं उनको कोई उनको कोई नया एक्स्ट्रा सैलरी नहीं मिलती, कोई वो सभी सांसदों के बराबर सैलरी मिलती है, यानी सांसदों से उनको ज़्यादा सैलरी बिल्कुल नहीं मिलती है, केवल उनको कुछ भत्ते मिलते हैं। साथ ही साथ जो मंत्री होते हैं उन सभी मंत्रियों के बीच भी उनका जो स्थान जो कैबिनेट मिनिस्टर है उनके इक्वल ही है, बस इतना है कि वो फर्स्ट एमंग इक्वल की तरह ट्रीट किए जाते हैं। सभी मंत्रियों का सलाह लेना अनिवार्य है, तो उनका सलाह जो है फर्स्ट एमंग इक्वल की तरह है। तो सऊदी अरेबिया भी यही चाहता है कि प्राइमस इंटर पेयर बनना, कि फर्स्ट एमंग इक्वल बन जाए वो मिडिल ईस्ट में। इसके लिए भी उसका प्रयास है कि इजराइल के साथ उसके कुछ रिश्ते बन जाए और अमेरिका उसको गारंटी दे। इस तरीके से देखा जाए तो दोनों ही अपने डिप्लोमेटिक टाई को बढ़ाना चाहते हैं। उसमें यूनाइटेड अरब अमीरात का भी हाथ है और उसने भी अब्राहम अकॉर्ड में मेंबर है। तो इस तरीके से दोनों ही देश चाहते हैं कि उनके यहाँ शांति स्थापित हो और दूसरे देशों के साथ उनके वैमनस्य हैं, इनमिटी है, वो समाप्त होने चाहिए। इसके साथ साथ देखा जाए तो जो सीरिया है उसको ईरान को उन लोगों ने फिर से ओपेक कंट्री में शामिल कर लिया है और जिससे कि उनका जो है आयल का व्यापार बढ़ सके और ज़्यादा ज़्यादा नेगोशिएशन कर सकें, आयल जो है ऊंचे दामों पर बेच सकें। इजराइल का क्या चाहता है, इजराइल की इच्छा क्या है? इजराइल एक्चुअल में वो भी बहुत ज़्यादा वार को झेल नहीं सकता और उसके देश में भी अब राजनीति अलग स्तर पर पहुंच चुकी है। तो इजराइल का इच्छा है कि जो वहाँ पर David fly, star of David flying, इसका मतलब यह है कि जो स्टार उसके झंडे में है इजराइल के, उसे हम David flying, star of David flying कहते हैं। तो वो चाहता है कि हमारा एक एम्बेसडर बन जाए तो हमारा भी जो है रिश्ते काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग हो अरेबिया से और हमारे जियोपॉलिटिकल विक्ट्री एक तरीके से होगी, क्योंकि जो जीविश कंट्री है वो उसमें इस्लामिक सेंटर में जीविश का स्टेट का एक अस्तित्व होना ही बहुत बड़ी बात है, क्योंकि ये 1948 से लेकर के 1948 से आज तक इनके बीच लड़ाई चल रही है और ये लड़ाई हमेशा कुछ समय बाद ऑटोमेटिक शुरू हो जाती है, तो उससे काफ़ी ज़्यादा नुकसान होता है। तो इन दोनों ही कंट्री का चाहना है कि इनके बीच इस रिश्ते स्ट्रेंथेन हो और इनके भी जो है टेंशन थोड़े कम हो। अगर बात की जाए जो रियाद है वहाँ पर मुस्लिम का जो है श्राइन है और तेल अवीव में जो है या यरूशलेम में मुस्लिम, क्रिश्चियन, यहूदी तीनों का है। तो अपनी जो रिलीजियस मैटर है इस पॉइंट ऑफ व्यू से भी दोनों चाह रहे हैं और साथ ही साथ अगर इनके बीच रिश्ते स्ट्रांग होते हैं, फ्रेंडली रिलेशन बनते हैं, तो इजराइल का सबसे बड़ा फ़ायदा है कि वो आयल रिसोर्स पर जो है एशिया के जो पार्ट है मिडिल ईस्ट के, उनसे उनका कनेक्शन होगा तो वहाँ एक्सेस पा सकता है। साथ ही साथ वो एशिया के कंट्री के साथ भी कनेक्ट होने का उसके पास एक काफ़ी अच्छा मौका है, जो कि उसके लिए काफ़ी ज़्यादा एक बहुत बड़ा इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि अब हमारे देश का, हमारे देश का नहीं हमारे विश्व का जो आयल मार्केट है वो यही मिडिल ईस्ट में है, तो यहाँ से रिलेशन होने से ही आवश्यक भी है। तो ये है इस आर्टिकल की बातें।
The Hindu का ये जो छोटा वाले कॉलम है इसमें आर्टिकल आया है Incremental injustice. तो Incremental injustice की जो भी बात हम यहाँ पर डिस्कस करने जा रहे हैं उसमें हमारा कोई व्यू नहीं है, पूरा व्यू इस न्यूज़पेपर का है। तो अगर हम बात करें आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने ज्ञानवापी मस्जिद जो कि वाराणसी में है, जो कि बनारस जो है मंदिर है उसी में स्थापित है, उसी को लेकर के विवाद चल रहा है। वहाँ के जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने और इलाहाबाद हाई कोर्ट दोनों ने आर्कियोलॉजिकल सर्वे कराने की परमिशन दे दिया है। अब यहाँ पर यह मामला आया है इस अखबार के माध्यम से कि उनकी कहना है कि जो हिंदू डिवोटी हैं जिनका वो पूजन पहले किया करते थे, 15 अगस्त 1947 से पहले भी जो भी वहाँ देवी देवताओं की मूर्तियाँ हैं वहाँ पर पूजा होती थी, लेकिन 1991 में जो एक एक्ट आता है places of worship special provision act 1991, वहाँ से क्या किया उस स्टेटस को ही फ्रोज कर दिया गया, फ्रीज कर दिया गया कि उन्नीस सौ सैंतालीस, 15 अगस्त 1947 से जो भी स्टेटस है किसी भी रिलीजियस पैलेस का वही रहेगा। यानी अगर कोई जो है तोड़ करके बनाया गया है या ज़मीन खरीद के बनाया गया है, चाहे हड़प के बनाया गया है, चाहे जैसे ही बनाया गया है, उसका कोई मतलब नहीं, जो स्टेटस है वो मेंटेन रहेगा। इसी आधार पर जो है वहाँ के लोगों का कहना है, सुप्रीम कोर्ट में गए हैं और ये इस आर्टिकल के माध्यम से कहना है कि उस स्टेटस का वायलेशन कर रही है कोर्ट, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट और इलाहाबाद हाई कोर्ट, क्योंकि वहाँ पर जो डेटी हैं उनके जो है चेंज करने की, मंदिर मस्जिद के मामले को चेंज करने की बात की जा रही है। लेकिन अगर बात करें तो हिंदू जो है वो टेम्पल है और उसको डेमोलिश करके वहाँ पर ज्ञानवापी मस्जिद बनाया गया है। उस मस्जिद के अंदर आज भी वहाँ पर जो है गौरी गणेश हनुमान अन्य देवी देवताओं की, हिंदू देवी देवताओं की मूर्तियाँ हैं और वहाँ पूजन भी होती है। लेकिन 1991 के बाद से वो पूजन जो पहले डेली हुआ करती थी अब उसे साल में एक बार हो गया। लेकिन यहाँ पर मामला यही फंसता है कि मस्जिद के अंदर धा-, हिंदू धार्मिक प्रतीक चिन्ह कैसे हैं। वहाँ पर एक फवारा, मुस्लिम पक्ष का कहना एक फवारा है और हिंदू पक्ष का कहना एक शिवलिंग है। अब उसको लेकर के भी विवाद है, उस पर भी जो है जांच चल रही है। तो सुप्रीम कोर्ट ने भी साफ-साफ कह दिया है कि ये जांच चलेगी, जांच बंद नहीं होगी। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि कोई डिस्ट्रक्शन या इन्वेजन जैसी कोई कंडीशन नहीं होनी चाहिए। जो भी वहाँ पर सामान है, जो भी आर्टिकल है, जो भी कलाकृतियाँ हैं, मूर्तियाँ हैं या कोई भी सामान है, वो डिस्ट्रक्ट नहीं होना चाहिए, वो कभी टूटना नहीं चाहिए, वो कोई नुकसान नहीं पहुँचे या वहाँ से हटाया नहीं जाना चाहिए और उसकी जांच कंटिन्यू किया जाए। तो इस आर्टिकल में यही कहा गया है कि उस चीज़ को नहीं हटाना चाहिए, हाई कोर्ट को ऐसा आदेश नहीं देना चाहिए। The High Court has dismissed all objection including the ones that said the court cannot ask for expert evidence even before the issue to be tried were framed and that it cannot gather evidence on the behalf of the plaintiff. तो उनका कहना है कि हाई कोर्ट को उस ऑब्जेक्शन जो मुस्लिम पक्ष ने किया उसे आप जो रिजेक्ट नहीं करना चाहिए था, और कोर्ट को जबकि ऐसा लगा कि हमें जो है यहाँ पर जो है माँ जो वर्शिप किए जाते हैं माँ श्रृंगार गौरी, गणेश, हनुमान एंड अदर जो है विजुअल या अनविजुअल डेटी हैं, तो उनके आधार पर उन्होंने कहा कि हमें जो है भले पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ नब्बे, उन्नीस सौ तिरानवे के बाद पूजा नहीं हो रही है, साल में एक बार हो रही है, लेकिन पंद्रह अगस्त से पहले उसके बाद भी उन्नीस सौ नब्बे तक वहाँ पर तो डेली पूजा होती थी। इस आधार पर उनका डिसीजन आया, लेकिन एक्चुअल में फाइनल डिसीजन नहीं है, न वहाँ के डिस्ट्रिक्ट कोर्ट का फाइनल डिसीजन है, न हाई कोर्ट का, न सुप्रीम कोर्ट का। ये अभी एक मिडिल पाथ है, जांच की प्रक्रिया है, उधर चल रही है। इसको लेकर के भी पैनिक होने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि अब वहाँ पर शिवलिंग है या फाउंटेन है, उसको भी लेकर के विवाद चल रहा है। आगे देखते हैं tentative rethink. तो GST काउंसिल ने अपने एक डिसीजन लिया है कि जो भी ऑनलाइन गेम है उनके ऊपर 28 परसेंट, अट्ठाईस परसेंट वो टैक्स लगाएंगे। उसी को लेकर के जो है कुछ राज्य जैसे कि गोवा और सिक्किम थोड़ा नाराज़गी है। तमिलनाडु में ये गेम ऑनलाइन गेम बैन है, इसलिए उनका कहना है कि हमारे ऊपर तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन ये टैक्स वाली बात को क्लेरिफाई किया जाना चाहिए, जिसमें वित्त मंत्री ने कहा कि जिन कहाँ पर कोई ऑनलाइन गेम बैन है वहाँ पर टैक्स का कोई मामला बनता ही नहीं। ये इनिशियल जो स्टेटमेंट में ही उन्होंने कह दिया। तो जो GST काउंसिल ने कहा कि 28 परसेंट टैक्स लगेगा, तो अन्य राज्य जैसे सिक्किम और गोवा, तमिलनाडु के अलावा अन्य राज्यों ने कुछ नहीं कहा और फाइनली जो है एग्रीमेंट पर सहमत हो गए कि हाँ इस पर लगाया जाना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे राज्यों में गेम होता ही नहीं, ऑनलाइन गेम होता नहीं, या अगर ऑनलाइन गेम है तो उस, या तो उस पर ला नहीं है या प्रोहिबिटेड है। तो इस वजह से जो है उन्होंने सेंट्रल गवर्नमेंट का जो पक्ष था उसी की तरफ उन्होंने अपने आप को रख लिया है। तो Online gaming की जो बात की जाए, ये जो उस फील्ड के एक्सपर्ट हैं, जो उस इंडस्ट्री से रिलेटेड है, उनका कहना है कि एक सनराइज इंडस्ट्री की तरह है, इसमें बहुत सारे मिलियंस बिलियंस डॉलर इन्वेस्ट हो चुके हैं और बहुत सारे लोगों की जॉब जो है अब संकट में आ जाएगी, क्योंकि जब GST बहुत ज़्यादा लगेगा, GST किस पर लगेगा? फेस वैल्यू पर। फेस वैल्यू का मतलब जो व्यक्ति वहाँ पर वेट कर रहा है, अमाउंट जो पैसा जुए में शर्त में लगा रहा है उसके प्रॉफिट पर नहीं लगेगा, जो जुए में अमाउंट लगा रहा है उसी पर ही अट्ठाईस परसेंट, यानी कोई व्यक्ति अगर सौ रुपये जो है जुए में लगाना चाहता है तो उसको अट्ठाईस रुपये टैक्स पर पे करने होंगे, यानी कुल मिला जुला करके अट्ठाईस परसेंट का मतलब हो जाएगा कि वो लगभग लगभग एक सौ चालीस रुपये के आसपास पे करेगा, तब जा कर के उसको सौ रुपये की फेस वैल्यू मिलेगी, क्योंकि अट्ठाईस परसेंट उसको टैक्स देना पड़ेगा टोटल फेस वैल्यू की। तो अब यही पर मामला चल रहा है और इसको लेकर के सिक्किम गोवा ने थोड़ा सा वहाँ के जो कसिनो हैं, वहाँ के जो भी ऑनलाइन गेम है उन या जो हार्स राइडिंग का मामला है, इन सब चीज़ों को लेकर के मामला चल रहा है। लेकिन फाइनली चूँकि यहाँ पर एक मामला जो GST काउंसिल होती है उसमें सहमति और वोटिंग के माध्यम से काम चलता है, तो लगभग दो ही राज्य विरोध में है, अदरवाइज सभी राज्य सहमत हैं।
इसलिए वहाँ पर वोटिंग में उनको जीत हो नहीं सकती और उसे दोनों बीजेपी गवर्नमेंट के सपोर्ट में है, इसलिए कोई बहुत बड़ा चेंजिंग नहीं आ सकती है। इसलिए जो इस प्रपोजल पर कोई बहुत बड़ा मामला नहीं बनने वाला है। इसलिए ये बस ध्यान रखने वाली बात यह है कि 28 परसेंट फेस वैल्यू पर लग रहा है। फेस वैल्यू यानी हम प्रॉफिट की बात नहीं कर रहे हैं, हम फेस वैल्यू पर ही लगा, जो भी वेटिंग के लिए लगाएंगे उसी पर ये हमारा लगेगा। तो ये है इस आर्टिकल की जो चीज़ें जो कि अभी न्यूज़ में चल रही हैं और अभी फाइनली ये हुआ नहीं है, ये अभी आगे कुछ समय बाद होगा। इसलिए जब एक्चुअल में अप्लाई होगा उस समय जा कर के इसका मामला मेन रूप से आएगा, फिर उसके जो है प्रो एंड कॉन्स देखे जाएंगे क्या क्या है। तो ये था The Hindu का editorial सेक्शन का एनालिसिस। Current affairs सेक्शन को हम इसके बाद दूसरे वीडियो में देखेंगे क्योंकि वीडियो बड़ा हो जा रहा है। तो चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और आगे जुड़े रहें। Thank you.